नमस्कार दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है आपके घर में रखी हुई छोटी हरी इलायची किस प्रकार आपके जीवन में जो है धन संबंधी परेशानियों को दूर कर सकती है। इलायची के आयुर्वेदिक एवं औषधि गुणों को आप सभी जानते होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इलायची का प्रयोग जो है पूजा पाठ, कई प्रकार की ज्योतिषीय उपाय तथा क्रियाओं में किया जाता है। इलायची के टोटके या उपाय बहुत ही सटीक जो है रिजल्ट देते हैं, इनका प्रभाव बहुत जल्दी देखने को मिलता है। ज्योतिष के अनुसार अगर आप पर शुक्र ग्रह की कोई परेशानी होती है तो आपके जीवन में धन संबंधी समस्याएं, भौतिक सुख सुविधाएं तथा विवाह संबंधी विपरीत परिस्थितियों का सामना आप, आपको जो है करना पड़ता है। हमारा शुक्र ग्रह मजबूत नहीं होगा तो हमें काफी मेहनत करनी पड़ती है, सफलताएं बहुत कम मिलती हैं तथा हमारे हिस्से का जो धन या आराम होता है हमारे जीवन में हमें कभी भी नहीं मिल पाता है, चाहे हम कितनी भी मेहनत कर लें। हम पढ़ाई में पीछे रह जाते हैं, हम कारोबार खोलते हैं परंतु कारोबार नहीं चलता है, नौकरी जैसी चाहते हैं वैसी नहीं मिलती है तथा आपके जो है पति पत्नी के रिश्ते भी बहुत ज़्यादा बिगड़ जाते हैं, लड़ाई झगड़ा बहुत होने लगता है, क्योंकि प्रेम संबंध या धन संबंध, भौतिक सुख सुविधाएं, जितने भी संबंध हैं सब शुक्र ग्रह के घेरे में आते हैं तथा उन्हीं से जो है आपके जीवन का आराम या सुख जो है पता किया जा सकता है। इलायची जो है सबसे आसान और सटीक उपाय है शुक्र ग्रह को मजबूत करने का तथा इलायची जो है आपके जीवन में बहुत जल्दी धन लाभ लेकर आती है। अब सबसे पहले बात करते हैं, अगर आपका पर्स हमेशा खाली रहता है या आपके पास धन नहीं टिकता है तो आपको पांच छोटी इलायची, जो हरी इलायची होती है, वो लेनी है और इस बात का ध्यान रखें कि उस पर कहीं भी दाग ना लगा हुआ हो, वो बहुत अच्छी और साफ होनी चाहिए तथा उसमें से खुशबू आनी चाहिए। कई बार ऐसा होता है घर में रखी बहुत पुरानी या बहुत थोड़ी सी पीली पड़ गई इलायची या उसमें जो कीड़े लग जाते हैं या दाग लगे, तो ऐसी इलायची आपको बिल्कुल नहीं लेनी है। इलायची एकदम फ्रेश होनी चाहिए तथा उसमें से खुशबू आनी चाहिए। पांच इलायची जो है आप ले लीजिए। शुक्रवार वाले दिन जो है आप माता लक्ष्मी के सामने ये भोग स्वरूप उन्हें अर्पित कीजिए। शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को ये आपको उपाय करना है, तो आप ये शाम के समय कर सकते हैं उपाय। वहां रख कर पूजा पाठ करिए तथा उनसे विनती करिए कि मेरा पर्स जो है सदा भरा हुआ रहे। इसके बाद आप ये जो इलायची है उसी शाम को, यानी कि आपको शुक्रवार को ही दो तीन घंटे वहीं रखे रहने देनी है इलायची। उसके बाद उसे उठाकर अपने पर्स में ऐसी कहीं जगह रख देनी है, ये किसी कपड़े में या किसी पॉकेट में बांध कर ना रखें। आप जो है इसे पर्स के अंदर रख दीजिए, आप किसी जेब में रख दीजिए ताकि गंदे गंदे हाथ ना लगे, परंतु इसे किसी चीज़ से बांधेगा नहीं। इसे रखने के बाद आप जो है माता लक्ष्मी से फिर से कहिए कि मेरा पर्स जो है सदा सदा के लिए भरा रहे तथा इसे वहीं रखे रहने दीजिए। छः महीने बाद इसे वापस से आप जो है इलायचियों को चेंज कर सकते हैं और ये जो पुरानी इलायची है किसी मंदिर में जाकर दान कर दीजिए। आप देखेंगे आपके जीवन में जो है धन सदा सदा के लिए बना रहेगा। और हाँ, ये उपाय करने के बाद अपने पर्स को जो है कृपया किसी गंदी जगह पर ना ना लेकर जाएं, जैसे वॉशरूम वगैरह में कई बार हम मॉल में जाते हैं तो अपने साथ ही अपना पर्स ले जाते हैं, तो वो कार्य ना करें।
और जो है इस उपाय के बारे में किसी को भी ना बताएँ। दूसरा उपाय, इलायची जो है अगर आपके विवाह के योग नहीं बन रहे हैं तो विवाह संबंधी समस्याओं को भी बहुत जल्दी निपटा देता है। शुक्ल पक्ष के प्रथम गुरुवार को शाम के समय किसी भी कृष्ण मंदिर में जाकर दो हरी इलायची तथा पाँच प्रकार की मिठाई जो है अर्पित करें। इसके बाद गाय के घी का दीपक जलाएँ, साथ ही साथ उस दिन उपवास भी रखें। इसमें ध्यान देने वाली बात जो ये है कि आपको जो है, अगर आप स्त्री हैं तो ये उपाय आपको गुरुवार के दिन करना है तथा पुरुष जितने भी हैं वो ये उपाय शुक्रवार के दिन करेंगे, तभी जो है आपको विवाह संबंधी जितनी भी समस्याएँ हैं उनका निदान होगा। साथ ही साथ धन संबंधी समस्याओं के लिए इलायची का दान बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। तो आपको दान कैसे करना है, किसी भी किन्नर को आपको ये दान करना है। दान के रूप में आप उन्हें एक रुपए का सिक्का दे सकते हैं। साथ ही साथ आप जो है इलायचियों का दान किसी भी किन्नर को दे दीजिए और उसी समय जो है हरी इलायची उन्हें अपने हाथ से खिला दीजिए। आप पान में भी खिला सकते हैं, आप किसी चीज़ में रखकर खिला सकते हैं, मिठाई में रखकर खिला सकते हैं। इससे आपकी धन संबंधी समस्याओं का समाधान होता है और ऐसा माना जाता है नियमित रूप से अगर आप ये कार्य करते रहते हैं, जैसे साल में एक दो बार कर लिया आपने या किसी दिवाली के टाइम पर या आ, हमारा कोई शुभ त्यौहार आता है उस समय पर अगर आप ये कार्य कर लेते हैं तो आपके जीवन में कभी भी धन संबंधी समस्या नहीं होती है। बहुत आसान उपाय है और इसको करने के बाद आपको विशेष तौर पर धन संबंधी समस्याएँ जो होती है उनसे निदान प्राप्त होता है। उपाय एक बता रही हूँ जिसके लिए कोई भी कार्य अगर नहीं बन रहा है, कार्य सिद्धि का ये उपाय कहा जाता है। इलायची के लिए काफी सवाल आए थे कि मैडम कोई एक ऐसा सा उपाय बता दीजिए जो कि बहुत आसान हो, जिसे सभी कर सकें। तो यदि आप किसी कार्य हेतु घर से बाहर जा रहे हैं, बहुत ज़रूरी कार्य है, आपको लगता है कि ये कार्य जो है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तब आप उस कार्य की सफलता के लिए आप हरी इलायची का ये उपाय करें। जिस दिन आपको अपने आवश्यक कार्य के लिए घर से बाहर जाना हो उस दिन बहुत जल्दी उठकर तीन हरी इलायची अपने दाएँ हाथ में रखें तथा श्रीन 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 बोलें। इसके बाद उस इलायची को आप जो है खा लें। खाना कैसे है, आपको चबा कर नहीं खाना है, इसे पानी की सहायता से जैसे हम दवाई लेते हैं वैसे निगल लेना है। तो छोटी ही इलायची लें ताकि आपको जो है गले में ना फंसे। और इसके बाद घर से आपको बाहर जाना है, परंतु वापस घर में नहीं आना है। अपना पर्स, अपना मोबाइल, अपना रुमाल सब लेकर एक ही बार में जो है घर से बाहर निकलें और आप जो है ये उपाय करने के लिए जहाँ भी आपको जाना है सीधे वहीं पहुंचिए। आप देखिएगा कि आपको कार्य में सफलता बहुत आसानी से मिलेगी। साथ ही साथ अगर ये कार्य किसी लोन का, धन का, कर्ज लेने का या देने का हो, किसी से पैसे निकलवाने हो, वो कार्य हो, तो आप ये कार्य जब भी उस व्यक्ति के घर जा रहे हो पैसा मांगने या उनसे धन के संबंधी कोई भी चर्चा करने, तब आप ये उपाय करके जाइए। आप देखेंगे आपका धन भी बहुत जल्दी मिल जाएगा। धन जो है आपका, अगर आप लोन ले रहे, लेने वाले हैं तो उन कार्यों में जितनी अड़चन आ रही है वो भी समाप्त होगी तथा आपके धन के जितने भी कार्य हैं वो बहुत आसानी से पूर्ण होने लगेंगे। इसके अलावा मैंने काफ़ी टाइम से जो है नौकरी संबंधी समस्याओं के निदान हेतु कोई उपाय नहीं बताए हैं, उसके लिए भी काफ़ी सवाल आए थे। तो आज छोटी इलायची के बारे में चर्चा हो रही है, तो इसी से संबंधित आज हम जो है नौकरी संबंधी समस्या का भी निदान करते चलते हैं। अगर आपको आपकी योग्यता के बावजूद नौकरी नहीं मिल रही है, जल्दी नौकरी पाने के लिए आप हरी इलायची का उपाय कर सकते हैं। इस उपाय के लिए आपको शुक्ल पक्ष के पहले गुरुवार को, जब शुक्ल पक्ष शुरू होता है तब पहला गुरुवार जो आएगा, सबसे पहला गुरुवार शुक्ल पक्ष का जो होता है, उससे ही आपको आरंभ करना है और लगातार ये उपाय आपको तीन गुरुवार तक करना है। इस उपाय में आपको पीपल के पत्ते पर पांच प्रकार की मिठाई, दो छोटी हरी इलायची रखकर आप जो है पीपल के वृक्ष के नीचे श्रद्धा भाव से रखें, अपनी मनोकामना कहें। घर आते समय आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है। ये उपाय अगर कर लेते हैं तो आपके जीवन में आपकी योग्यता से बढ़कर आपको नौकरी मिलेगी, अच्छे पैकेज पे नौकरी मिलेगी, सरकारी नौकरी के भी योग आपके ये जो उपाय है ये खोलता है। साथ ही साथ अगर आपकी नौकरी की समस्या चल रही है, आपको मनपसंद नौकरी अभी नहीं मिल रही है, सिर्फ कार्य करे जा रहे हैं परंतु आपके मनपसंद नौकरी नहीं प्राप्त हो रही है, तो ये तीन गुरुवार आप ये उपाय करके देखें। माता रानी के आशीर्वाद से आपको बहुत जल्दी आपकी मनपसंद नौकरी जो है प्राप्त होगी। साथ ही साथ जब भी आप कोई उपाय करते हैं उसकी सफलता हो जाने के बाद जो है आप किसी भी मंदिर में जाकर श्रद्धा अनुसार कुछ भी दान जरूर करके आए, ऐसा माना जाता है। उससे जो आपने कार्य के लिए उपाय किया है वो कार्य जो है कभी भी बिगड़ता नहीं, आने वाले समय में भी, तथा वो आपको सदैव सफलताएं देता है। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। जय माता दी।